Hello and welcome back to a brand new video of Study Hub. तो आज का टॉपिक जो है सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए। देखो, वैसा टॉपिक जो किसी फर्स्ट चीज़ से रिलेटेड करे, फर्स्ट लेडी या फिर फर्स्ट मेल, कुछ भी ऐसा काम जो पहली बार हुआ हो, है ना। तो करंट अफेयर में अगर ऐसा कुछ होता है तो वो एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ना। और इस तरह का क्वेश्चंस हम लोगों को एक बार पढ़ना ही चाहिए, क्योंकि कोई शिफ्ट में, किसी भी शिफ्ट में, किसी भी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आएगा, है ना, आने का संभावना बहुत ज़्यादा रहता है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरह का क्वेश्चन। तो यार इसी तरह का एक टॉपिक है आज कि केरल जो है, केरल राज्य जो है, वहाँ की पहली पहली महिला डीजीपी बनने वाली है आर श्रीलेखा, है ना। तो उन्हीं के बारे में आज हम लोग जानेंगे, उनका बायोग्राफी क्या है, है ना, कहाँ से बिलोंग करती है वो, उन्होंने एजुकेशन कहाँ से लिया, तो उसी के बारे में आज देखना है, जो कि करंट करंट अफेयर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यार देखो, देखते हैं कि क्या है इसमें। उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की आईपीएस अधिकारी श्रीलेखा बनेंगी केरल की पहली महिला डीजीपी। केरल पुलिस में पहली बार महिला पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी की नियुक्ति होने जा रही है। फिलहाल अतिरिक्त डीजीपी के पद पर तैनात आर श्रीलेखा एक जून को केरल अग्नि एवं राहत सेवाओं के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालेगी। ठीक है, तो ये किसका पद जो है सो संभालेगी, तो अग्नि एवं राहत सेवाओं के अध्यक्ष जो है उसका कार्यभार संभालेंगी। तो देखो यार, एक चीज़ है कि केरल में ना सिर्फ चार ही डीजीपी रह सकता है, ऐसा फिक्स्ड है वहाँ पे कि केरल में सिर्फ चार ही डीजीपी रह सकता है। तो अब शायद वहाँ पे दो जो है उनका रिटायरमेंट होने वाला है, तो इसी के जगह पर एक ऐड होगा। ठीक है, वर्तमान में उनके जिम्मे जेल विभाग है। बुधवार को हुई राज्य कैबिनेट की साप्ताहिक बैठक में उन्हें डीजीपी के पद पर प्रोन्नत करने का फैसला लिया गया है। बता दें कि केरल पुलिस के दो डीजीपी इस रविवार को सेवानिवृत्त होने हो रहे हैं, मैंने आपको बताया आगे। हालांकि श्रीलेखा को दो साल पहले ही डीजीपी का दर्जा मिल गया था, लेकिन केंद्र केरल में केवल चार डीजीपी की ही अनुमति देता है ना। मैंने आपको बताया कि सेंटर जो है सो फिक्स करके रखा है कि केरल में चार ही डीजीपी रहेगा, है ना। तो चार डीजीपी था पहले से, तो क्या होगा कि दो जो है सो सेवानिवृत्त हो रहा है, तो उसके जगह पर एक फीमेल डीजीपी होगा, श्री आर लक्ष्मी, आर श्री लक्ष्मी, जो कि केरल की पहली महिला डीजीपी होगी, है ना। 1988 बैच की आईपीएस अधिकारी श्रीलेखा साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली महिला पुलिस सुपरिटेंडेंट बनी थी, है ना। अब ये हो गया इंट्रोडक्शन करंट अफेयर का। अब हम लोग इसके बारे में बायोग्राफी जान लेते हैं इनके बारे में। तो R Shri Laksh R Sreelekha born 25 December 1960 is an officer in the IPS and the lady officer of the IPS from Kerala, India. Srimati Jija Madhavan Hari Singh, who hails from Thiruvananthapuram, Kerala, is the first woman IPS officer from South India who was in Karnataka cadre, है ना, जो कि कर्नाटक संवर्ग में थी।
Sreelekha is a dedicated officer, author and has also served as managing director for public sector organisations in Kerala. देखो जो ये बनेगी डीजीपी है ना, तो इनके बारे में एक चीज़ और है कि ये बुक्स भी लिखती है, है ना। शायद इसके इनके द्वारा लिखे गए नौ बुक्स है जो कि पब्लिश हो चुके हैं, नौ है या फिर सात है, मैं फिक्स नहीं हूँ, लेकिन शायद नौ बुक्स है जो कि पब्लिश हो चुके हैं इनके नाम का। She has experience gender discrimination, जो कि जाहिर से बात है यार, इंडिया में कोई बड़ी बात नहीं है। During her tenure in the C B I she earn the nickname of Red Sreelekha. तो अपने करियर में इन्होंने सी बी आई के लिए भी काम किया है और वहाँ पे इनका एक निकनेम पड़ा था जो नाम था रेड श्रीलेखा। उसके बाद हम लोग इनके परिवार के बारे में जानते हैं और इनके जीवन काल के बारे में, शुरू का जो जीवन काल का था उसके बारे में भी जान लेते हैं। Sreelekha was born on 25 December 1960, the daughter of Professor N Velayudhan Nair and B Radhamma. She is married to Doctor Sethunath, professor paediatric surgery, Medical College Hospital Thiruvananthapuram, and has one son Gokul who runs his own management business consultancy firm in Kochi. तो देखो इनका परिवार में कौन कौन है, ये डॉटर है प्रोफेसर की जिनका नाम है एन वेलायुधन नायर और बी राधम्मा इनकी माँ का नाम है। और इनका शादी किससे हुआ है तो डॉक्टर सेतुनाथ से हुआ है जो कि एक प्रोफेसर है पीडियाट्रिक पीडियाट्रिक सर्जरी के, medical college of hospital Thiruvananthapuram में है। और इनका एक बेटा है जो कि एक अपना बिजनेस चलाता है, है ना। तो ये है। और इनका अब हम लोग एजुकेशन के बारे में जान लेते हैं। Sreelekha completed her schooling from Cotton Hill Girls High School, Thiruvananthapuram में ही एक स्कूल है Cotton Hill Girls High School, वहाँ से उन्होंने अपना स्कूलिंग कंप्लीट किया। Where she was involve in various activities like music, drama, N C C and N S S. तो उन्होंने वहाँ पे बहुत सारे वेरियस एक्टिविटीज़ में भी भाग लिया था, जैसे कि म्यूज़िक में, ड्रामा में, एनसीसी और एनएसएस में। She then went on to complete her bachelor's degree in English literature at Women's College in Thiruvananthapuram. Women's College Thiruvananthapuram में ही उन्होंने अपना बैचलर्स डिग्री कंप्लीट किया इंग्लिश लिटरेचर में। She then did her masters at the University Institute of English in the Kerala University campus. In 2005 while in service she obtained an M A M B A in human resource management from IGNOU. तो उन्होंने इग्नू से ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट किया है। इग्नू का फुल फॉर्म होता है Indira Gandhi National Open University. She was awarded the prestigious Chevening fellowship. देखो यार, चीवनिंग फेलोशिप क्या होता है ना, एक तरह से मान लो कि ये एक स्कॉलरशिप होता है जो कि यूके में जा कर के पढ़ने का अपॉर्चुनिटी देता है ना। तो उन्हें ये मिला जो कि government of United Kingdom and she undertook the fellowship studies in King's College London. और फिर उन्होंने ये स्कॉलरशिप लिया और उन्होंने कहाँ पर फिर जा कर के पढ़ाई किया, किंग्स कॉलेज जो कि लंदन में है, Sciences Po Paris, Edinburgh University, United Nation officers in Geneva and Oxford from September to December 2015 में यहाँ पर यहाँ पर उन्होंने अपना स्टडीज़ को कंप्लीट किया। She also attended the mid career training program at London Business School and UK Metropolitan Police in 2013। तो उन्होंने क्या किया अपने करियर के मिड में क्या किया है, उन्होंने यूके मेट्रोपॉलिटन पुलिस में भी अपना एक ट्रेनिंग लिया था 2013 में। तो देखो यार, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि केरल में कोई महिला डीजीपी है जो आई है, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा ये current affairs के लिए, क्योंकि एग्ज़ाम्स में तो आएगा, चाहे सीएचएसएल में आए या फिर एनटीपीसी में आए, ग्रुप डी में आए, किसी में भी आए, लेकिन आएगा तो फिक्स है, है ना। तो यार ये था आज का टॉपिक। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक करना इसको और चैनल को सब्सक्राइब करना। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेरी होगा, कोई क्वेश्चन होगा तो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना। और तब तक के लिए take care and good bye.